हलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूटूब चैनल विनेगी पांट साला में आज हम लोग इस वीडियो में कक्षा साथ की गड़त प्रिकास जो कक्षा साथ की गड़त है उसकी अभ्यास काल पुष्टका है और उसकी इकाई तीन हम लोग कर दिये गए ग्राफ के आगे उसका नाम अंकित कीजिए देखो जो भी हम लोग आकड़े दरसाते हैं उनको प्रदरसत करने की तीन प्रमुक्विदिया है एक में इस तरीके से और एक में जो है इस तरीके से तो यहां पर जो है बार ग्राफ यानि दंडा रेक पिक्टोग उसके बाद जो है वो आता है यह और यह हमारा है दंडा रेक दंडे के आकार की जो है आकरती बनती है और इसको हम लोग बार ग्राफ भी कहते हैं और अंत में यह चित दिया गया है यह वृत के अकार का इसको हम लोग व्रत्ता रेक कहते हैं इंग्लिस में इसको पाई चार्ट में कहते हैं ठीक है तो यह हो गया हमारा प्रस्ट नंबर एक अब देखते हैं प्रस्ट नंबर दो को तो यहांपे हमारा दूसरा प्रसिंद दिआ गया है कि गड़ित के स्पाइश्ट में 30 विद्यारति वोरा देखे वह लखे उप्रोग्स द्रकारानि द्रकारे़ एक सारड़ी के रूप में विवस्थित करते हुए रिक्त स्थानों की पूरती किए यहां पर हमें जो उफ यहां पर दो लोगों ने दूआ पाए तो दो टेली चिन or बारंबारता इसकी हो घशागी is two the प्रिकार आगे तीन अंक देख लो कितने लोगों ने पाए है तो तीन अंक एक और यहां पे नहीं है कोई एक ये दो इसमें नहीं है कोई और तीन तीन लोगों ने तो टेली चिन हो गए तीन बारं बारता हो गई तीन इसी प्रिगार से चार रंग जो हैं वो कितने लोगों ने पाए हैं उपर वाली लाइन में एक और दो तीन चार पांच छे छे लोगों ने चार रंग पाए हैं तो देखो पहली चिंद कैसे बनाते हैं चार तो हमने यह कर दिये पांचवा इस त्रीके से किया और छटवां तो यह हो गए हैँ आगे जो हैं तो है आप देखते हैं पांच पां पांच नक कितने विधार्चीं ने पडाप किये हैं एक और इस लाइन में दो और इदा तीन चार तो पांच ग्रोंक राफ की है एक-ड़ो तीन चार ठीक है आगे देखते हैं च्छाय ग्रोंक कितने लोगों को आपकी है आप एक-ड़ो роб तीन चार पाँच कि रिखक यह एक-ड़ो तीन चार और यह पाँच अब इसके बाद 7 अंग कितने लोगों ने प्राप्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प् एक, दो, तीन, चार, नव अंग तब के हैं, एक, दो, तीन, चार, और चार, यहां पर हम क्या करेंगे, यह तोटल करके देख लेंगे, अगर यह हमारा पूरा थर्टी आ रहा है, इसका मतलब कोई भी नंबर हमारा छूटा नहीं है, तो देख लो, दो, तीन, दो, पाँच, है, पाँच, ग्यारा, ग्यारा, चार, पंद्रे, पंद्रे, पाँच, बीस, बीस, तीन, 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 चार, चार, तीस, इसका मतलब जितने अंग यहां पर राप्त हुए थे, उतने हमने, आकडों को विवस्थित करके, टैली चिंद के अंसार लिख लिए हैं, अब देखो यह फईले हुए लिखेए यहां पर एक विवस्थित करें में लिखे, इसको हम और विवस्थित करेंगे, चार्ट बनाके, दंडा रीख बनाके, देखो कैसे बनाते हैं, यहां पर अलग-अलग कलर से करना है, आप चाहो तो एक ही कलर से कर सकते हो, दो आए थे, दो कलर की यह तिन कितने बच्चों के आये थे तीन बच्चों के तीन बारम बाता है इसका मतलब तीन में हम कितने कलर करेंगे तीन बॉक्स कलर करेंगे है ठीक है दिख रहा आपको इसके बाद चार कितने बच्चों के आये हैं छे बच्चों के चार रंक आये हैं तो एक दो तीन चार पांच छे छे बाउक्स यहां पर हम कलर करेंगे यह कोई भी कलर आप किसी में कर दो यहां पर कोई बाउंडेशन नहीं है कि नहीं चार नंबर पर हरा कलर ही करना है और आप चाहो तो एक कलर से भी कर सकते हैं ठीक है अब आगे देखते हैं पांच अंग कितने बच्चों के आये हैं चार बच्चों के तो पांच में पर हम चार कोलम एक दो तीन चार अब शेक कितने बच्चों के आये हैं पांच बच्चों के तो दो च्यंग का यह आए पांच बच्चों के एक दो तीन चार पांच अब आगे देखू, साथ अंग कितने बच्चों के आए है, साथ अंग का आए है, तीन बच्चों के, साथ अंग हम कहा देंगे, एक, दो, तीन, तीन बच्चों के आने की तीन कौल, ठीक है, आठ अंग का आए है, ये भी तीन बच्चों के तो, एक, दो, तीन, आठ अंग के सामने भी हम, तीन ब्लॉक्स कलर करेंगे, अब नो अंग आये हैं, चार बच्चों के, तो जब नो के आगे, एक, दो, तीन, चार, चार बॉक्स कलर कर देंगे, तो इस प्रकार से आपने देखा, कि ये हमारा जो है, उप्रोक्त साडी को देखकर, हमने संख्या की बारंबारता के अंशार, संख्या के उपर के खानों के रंग हमने भर दिये हैं, और इसमें अगर हम लिखना चाहें, तो इधर हम लिख देंगे, प्राप्त अंक, और इधर हमारी हो जाएगी, विद्यार्थियों की संख्या, ठीक है, तो इस प्रकार से हमारा दूसरा प्रस्म कम्प्लीट होता है, आईयोब की आप लोग इसे समझ गये होंगे, बहुत अ प्रस्म था, अब हम लोग चलते हैं तीसरे प्रस्म पर, तो तीसरे प्रस्म नमारा यहां पर दिया गया है कि निम्न लिखित सारड़ी की साहिता से पाई ग्राफ के तिर्जे खंड में अलग-अलग वस्टूओं के लिए अलग-अलग रंग भरी है, ठीक है, का है कि आठ की पसंद के खाने की वस्टूओं की सारड़ी निलना है, बिस्किट एक बच्चे को पसंद है, कुल कुले दो बच्चों को, टॉफी दो बच्चों को, चॉकले तीन बच्चों को, और कुल है आठ, तो यहां पर देखो, अलग-अलग रंगों से हमें करना है, तो के गट, एक बच्चे को, ठीक, और यहां पर हम बिस्किट नहीं लिखेंगे, यह इधर कॉलम बना हुआ है, इसमें हम वही कलार डाल देगे, जो कलार हमने बिस्किट के लिए, भला हुआ है, ठीक है, एक बच्चे को, अब है कुल कुले दो बच्चों के लिए, तो दो अब अब बच्चों के लिए जैदा बच्चों को पसंद होती है और यहां पिए वो संख्या है दो तोग्लेट के सामने वाले बॉक्स में यही कलर जो हमने चॉकलेट में भड़ा था वो इसतर कर दिया अब यहां पर आप आंसर दे किये कनल पो किसी ने एक यहां पर किया वने एक यहां पर किया एक मतलब कोई बी एक कर दो दो क्रोक्रे में कोई भी दो क्रोक्रे कर दो टौफी के लिए दो कोई भी दो टौफी के लिए कर दो चौकलेट के लिए तीन कोई भी तीन बॉक्स चौकलेट के लिए कर दो इस तरीके से यह हमारा तीसरे का पहला हमारा कंप्रीट होता है अगले पर चलते हैं इसमें भी हमे यूप गुबारे के रंग को बर sometime को इसमें को तो देखो यहां पर बच्चों की संख्या पांच लाल lange यलग के गुबारे पांच बच्चों को पसंद एक रह दो तीन चार पांच यह पांच अमला रंग से कर देंगे और लाल गुबारे के सामने जो बॉक्स है उसमें भी हम यही कलर करेंगे सेम आप लोगों ने न्यूद पेपर में इस तरीके के पाई चार्ट बने हुए खूब देखे होंगे आगे हैं पीला और पीले रंग में तीन बच्चे हैं तो यहां पे भी हम तीन कलर कर देंगे एक दो तीन और यही कलर पीले गुबारे के सामने जो बॉक्स है उसमें भी कर देंगे आप लोग समझ गया होंगे कि पाई ग्राफ हम लोग कैसे बनाते हैं आगे हैं नीला नीले के आगे भी तीन बच्चे हैं तो तीन बॉक्स हम नीले के लिए कलर कर देंगे एक दो तीन और इधर भी हम बॉक्स उसी कलर से कलर कर देंगे अंत में हरा और हरे रंग के गुबारे शिफ एक बच्चे को पसंद है यहां पे मेरा आप देख रहे होगे इक ही बॉक्स बच्टा है उसी में हम हरा कर लगा दे देंगे इदर हरे गुबारे के सामने वाले बॉक्स में भी हम वही अरा रंग भर देंगे तो इस प्रकार से आपने देखा कि यह पाई ग्राफ हमारा बनके तयार हो चुका है आयोप कि आप लोग इसे बहुत अच्छे से समझ गया होगी अब चलते हैं अगले प्रस्म पर तो होगी तो यहाँ पर देखो क्या क्या हमें दिया गया है अमरूद हमारे पास भरकुल कितने फल है तो देखो यहां पर हम लिख देंगे अम्रूद 12 प्लस संतरा 43 प्लस केला 22 प्लस आम 40 और प्लस सेव 76 इन सब को हम लोग जोड़ देंगे तो कितना आएगा तीन दो पांच 527 76 तेरे की तीन हांसे लगाए एक एक और एक दो चार दो छै दो आठ आठ चार बादा बादा उसात 19 एक सोत तिरामदे तो कितने फल है फल की दुकान पर एक सोत तिरामदे ठीक है आगे है कि किस फल की संघ्या सबसे अधिक है तो सबसे अधिक क्या है सेव और कितने हैं, 76 हैं, ठीक है, आगे प्रस्ट है कि आम की संख्या से केले की संख्या कितनी है, इस प्रस्ट में थोड़ी सी मिस्टेक है, आम की संख्या केले की संख्या से कितनी है, यह होना चाहिए, यहाँ पर से नहीं होना चाहिए, अब देखो, आम है 40 और केला है 22, तो यह यहां पर सीधा साम लिख देंगे, 40-22 बराबर 18, कितनी संख्या देखे, 18, आगे प्रस्ण है कि कौन सा फल सबसे कम संख्या में है, तो सबसे कम क्या है, अमरूद, और कितने है, 12, ठीक, आगे प्रस्ण है कि फल की दुकान पर कितने प्रतिशत सेव है, तो यहां पर हम सेव का प्रतिशत निकाल देंगे, आपको पता होगा प्रतिशत निकालना, तो बटे में हम लिख देंगे कुल फल कितने हैं, और वो हमने ऊपर निकाले थे 193, ऊपर हम लिखेंगे सेव, किने सेव हैं, कुल 66 सेव हैं, और गुड़ा कर देंगे 100 से, तो यहा हमारा आएगा 49.378 प्रतिश्यत और यही हमारा आंसर आजाएगा ठीक है आगे है कि फल की दुकान पर संत्रा और केला कुल फलों के कितने प्रतिश्यत हैं सबसे पहले तो हम निकालें गे कि संत्रा प्लस केला यह होगा कितना तो देखो यहां पर संत्रा है 43 और केला है 22 और यहां पर रहां लिखनेंगे 43 धन 22 . racket já 65 है अब लिखनेंगे इनका प्रतिश्यत प्रतिश्यत में सबसे पहले बते में कुल फल कितने हैं 195 193 और संतरा और केले का योग कितना है 65 और उपर गुणा कर देंगे 100 का इतने प्रिचिशत हो जाएगा यहां पर 65 डबल जीरो बटे 193 इसका हम भाग देंगे आप लोग अलग देखे देखिएगा यह हमारा आएगा 33 दसम लब 2678 प्रिटिशत यही हमारा आंसर आजाएगा हमने इस बाग को अलग कर लिया था आयोब के आप लोग इस प्रस्न को बहुत अच्छे से समझ गये होंगे तो अब हम लोग चलते हैं अगले प्रस्न पर तो अगला प्रस्न मारा दिया गया है कि एक विद्याले में खेले जाने खेलों का पाई ग्राफ निम्नवत है ग्राफ को ध्यान पूर्वक देखकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए यहां पर एक पाई ग्राफ बना हुआ है और इसमें विद्याले में कौन-कौन से खेल खेले जाते हैं उसका सब डेटेल लिखा हुआ है यहां पर आप अब नीचे कुछ दिये गया है उनको हम लोग भरते हैं तो सबसे पहले है कि सबसे अधिक पसंद किये जाने वाला खेले सबसे ज्यादा खेल कौन सा खेला जाता है तो वह हमारा सड़सट बच्चे खेलते हैं क्रिकेट दूसरा है कि सबसे कम पसंद किये जाने वाला खेले सबसे कम यह होकी और कबड़ी चौदे लोग खेलते हैं लेकिन शत्रणज कितने लोग खेलते हैं केवल 12 लोग खेलते तो यह सबसे कम खेला जाता है पाई ग्राफ का सीषक क्या है, सीषक है हमारा पसंद दीदा खेल, ठीक है, आगे देखते हैं, ये और ये को पसंद करने वाले बच्चों की संख्या समान है, कौन सा खेल, दो खेल हैं, जो बरावर बरावर बच्चे खेलते हैं, तो ये होकी और कबड़ी है, होकी और आगे है कि कुल कितने प्रिकार के खेलों को इस ग्राफ में प्रिदासित किया गया है तो कुल कितने प्रिकार के खेल है काउंट कर लो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ कुल साथ प्रिकार के खेल जो है वो इस ग्राफ में दिखाए गया है आगे है कि कुल कितने बच्चों के आक्ड़े इस ग्राफ में सम लेते हैं इन सब को हम लोग काउंट कर लेंगे ठीक है होकी 14, 17 जबारे, बैडमिंटन 30, बास्केट बाल 14, कबड़ी 14, फुटबॉल 38, सरस्थ इन सब को जोड देंगे तो 4, 2, 6, 6, 3, 9, 9, और 8, 17, 17, और 8, 25, 25, 27, 32, हांसे लगा 3, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 5, 12, 13, 13, 16, 16, 16, 22, 22 तो कुल कितने बच्चों के आकड़े यहां पे हैं, 222 बच्चों के, आगे है कि बच्चों को बास्केट बाल खेलना पसंद है, कितने बच्चों को बास्केट बाल खेलना पसंद है, 54 बच्चों को, लिख देंगे यहां पर 54 बच्चों को, आगे है कि कितने बच्चों को 17 सबसे कम बच्चों को बाद है यहां पर यहां पर सक्षान में लिख देंगे हैं आगे हां बैद्मिंटन खेलने वाले था क्षा कि कि आठीक है तो बैड्मिंटन खेलते हैं कि बच्चे और फ़वी शूोदय यहां पर हम कर देंगे टेष माइनस 14 और घटा देंगे तो यह कितना आ जाएगा नौ ठीक है आगे दिया गया है फुटबॉल से अधिक पसंद किये जाने वाले खेल कौन-कौन से हैं तो फुटबॉल यहां पर 38 लोग खेलते हैं और इससे ज्यादा दो खेलें एक तो बास्केट बाल चमवन लोग और क् और यही हमारा अंसर आ जाएगा आयोपी आप लोग इस प्रस्म को बहुत अच्छे से समझ गये होंगे अब चलते हैं अगले प्रस्म पर तो बच्चों अगला प्रस्म यहां पर हमारा दिया गया है कि पार्किंग में खड़ी अलग-अलग रंकी कारों की संख्या से एक सा पार्डिक के अंसर रिक्तिस्तानों की पूर्टी केजिए सफेद रंकी 20 कारे हैं पीले रंकी 8 कारे हैं काले रंकी 12 कारे हैं लाल रंकी 18 और नीले रंकी 2 कश्या अगर हम यहां पर योग करें तो 20, 12, 20, 20, 40, 12, 20, 60, 60 कारे हो जाएंगे पहला औरकतिस्थान यही है कि पारकिंग में could kतनी कारे हैं अभी हमने टोटल किया, हमारे पास 60 कारे हैं इस चित्ने इस पाई-ग्राफ को कितने भागों में बातेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच भागों में बातेंगे ऐसा होता है पाई ग्राप जो हमारा यह इस तरीके का होता है यह पूरा कोण कितने हंस का होता है तो यह हमको पता है समपूर कोण होता है 360 हंस का इसके आगे इस पाई चार्ट में एक कार का अंस माप है तो देखो कुल 60 कारे है और पूरा कोण हमने अभी बताया आपको 360 हंस का होता है तो तो चैन्स आया है इसका इसमें गुणा का देगे 20 चक्का 120 इसके बाद पीली कार के लिए वही काम करेंगे आठ कारें पीली थी तो चैन्स काम गुणा करेंगे आठ चंग 48 अंसफ का जाए गा जाएगा काली कार के लिए 12 कारılar हैं एक कार के लिए 6 होगा तो 12 छक्का बात तरंस हो जाएगए आगे है लाल कार के लिए कार्ड नहीं है यहां पर कर लाल कार के लिए तिंज खंड का अंस है यहां पे 6 है और लाल कितना है 18 तो 6 गुड़े 18 अठारा चक्का 108 अंत में नीली कार के लिए 3 जिखंड का अंस माप है नीली कारे हैं 2 तो 2 का गुड़ा हम करेंगे 6 में 6 दूनी 12 यह हमने दिक्तिस्थान कम्प्लीट कर लिए अब हम लोग जो है पाई ग्राफ को बनाते हैं अब यहां पे चांदे की साहिता से सबसे पहले है सफेद कार के लिए 20 था तो 20 के लिए 120 एक हम programs कहींचे के यह करेंगे यह कर्द था अब सफेद कार के लिए 120 हैंस तो यहां पर हम नोक रखेंगे इसकी बीच वाली और यह जो काली लाइन है यह इस काली लाइन के ऊपर आनी चाहिए और यहां से 10 20 80 100 110 120 इधर आएगा तो यह हम यहां से यहां पर जो बिंदुआ है था उसको यहां तक मिला देंगे यह हमारा हो गया 120 संस अब इसके बाद 48 अंस पी लिकार के लिए तो यहां से 48 अंस 40 45 45 47 48 इसको हम मिला देंगे यहां से तो केवल यहीं तक हम लाइन खीचेंगे इधर नहीं करेंगे ठीक है आगे है 72 अंस और यह काली कार के लिए तो फिरसे वही काम यह जो लाइन है यह लाइन इस काली वाली लाइन पर आएगी और यह बीट में सेंटर आएगा यहां पर इस प्रकार रखेंगे और 72 72 यह आया और इसको इस प्रकार से मिला देंगे तो यह हमारा हो गया 72 इसके बाद है 108 फिर वही काम करेंगे यह वाली काली लाइन जो अभी लाइन खीची है उसके उपर सेंटर यहां पर और एक सो पांच छे साथ आठ एक सो खाट और यहां से इसको मिला दिया एक सो आठ अंत में यह बचा हमारा 12 आप देखेंगे यह दस दो बार और यह इसको देखेंगे तो यह इसी पर आएगा और यह 12 बचा अंत में नीली कारों के लिए ठीक है अब हम क्या करेंगे कारों के रंगों के हम साथ त्रिज्च खंड में जंग भी भरना है तो सफेद रंग है 120 संस सफेद रंग और लेडी है और इसमें भदने की जरूरत नहीं है इसके बाद पीली पीली कार के लिए अर्टाली संस यह 48 अंस हो गया पीली कार के लिए इसके बाद काली कार के लिए बाप तरंस मेरे पास डार्क ब्राउन है इसी को हमने कलर कर दिया है आपके पास अगर ब्लैक हो तो इसको ब्लैक कलर से करना इसके बाद लाल रंगी कार के लिए एक सू आठ हंस तो यह 108 हंस को हम कौन से कलर से कलर करेंगे रेड कलर से और इसके बाद हमत में है नीली कारों के लिए बारे रंस तो यह बारे हैं इसको आप तो इस पिकाल से आपने देखा कि यह हमारा पाई ग्राफ बनके तयार हो गया है आयोब कि आप लोग इसे बहुत अच्छे से समध गया होगी अब चलते हैं अगले प्रस्न पर तो बच्चों यहां पर हमारा अगला प्रस्न है कि रिया के मासिक खर्च की साड़ी निम्ध है रुपए खर्च करती है और अठारा सु रुपए बचत करती है तो उसका कुल कितना है पैसे का हिसाब किताब एक महीने का यह दो जीरो आगे जोड़ देंगे इदर दो आगया चार दो च्छे च्छे आठ से चौदे की चाहरां से लगाई एक चार और एक पांट पांट द चाहरा सो का इसको आपर लिखेंगे और जो कुल रुपए हैं इनको माँ बटे में लिखेंगे 14400 और गुर्णे कर देंगे 370 अर्स का इस प्रकार से एक घर के किराई के लिए जो बनेगा वह हम निकाल लेंगे ठीक है जीरो से जीरो कैंसल होगी एक जीरो से एक जीरो यह क यहां पर वही काम करेंगे चुमवन सो हमारे उपर आ जाएंगे और कुल कितना था 14400 यह नीचे हो जाएगा और 360 हमारा पूरा कॉंड होता है तो 360 से हम गुणा करेंगे एक जीरो से एक जीरो दूसरे जीरो से दूसरी जीरो शत्यन चोकों एक उकऊबला चार एकार। एक चोवदै रुदा हुआ त्याद् frep तो यह हमारा 135 अंस आगे कपड़ों के लिए कितना कोण आएगा तो यह तीन हजार और बटे में यह हमारा 14400 और गुणे पूरा कोण यह तो यहां का भी कोण हम निकालेंगे अथारह सो बटे 14400 और गुणे कर देंगे 360 एक गीरो से दूसरी जीरो से दूसरी यहां पर भी 36 को एक सच्षार को 144 चौकू 16 तो यह हमारा 45 अब हम लोग क्या करेंगे यहां पर हम सीधा सा पाई ग्राफ बना देते हैं सबसे पहले हम स्टेट लाइन कर लेंगे सेंटर से एक सो पांच का कोन हम बनाएंगे घर के किराए के लिए और सो एक सो पांच यहां से हम यहां तक लाइन नहीं होनी थी यहीं तक होनी थी ठीक है इसके बाद एक सो पैंते संस यह है एक सो पांच घर का किराए उसके बाद खाने के लिए एक सो पैंते संस तो यहां पर हम हिएक काली लाइन के यौपर काली लाइन मिला हैं यहां पर कैंद希望 निद्ध रखेंगे और एक सो पैंते से सो एक सुद कौन के लिए तीन अजार और ये 75 अंस का कौन बनेगा तो ये फिर से वही काम ये वाली जो लाइन है इसके ऊपर जो अभी काली लाइन खीची थी उसको रखेंगे बीच में केंद्र बनाएंगे और ये 75 अंसाट 75 75 यहां से हम इसको मिला लेंगे यह हुआ हमारा 75 अब यह ज माड़े कैडमी यह मैं लिखना भी नहीं चाहिए अब हम चार डिफेरेंट कलर से इनको हम लोग कलर कर देंगे तो गर के किराए के लिए हमें ये कलर कर दिया ठीक है यहां पे दर हम लिख देंगे घर का किराया उसके लिए कौन सा कलर यूच किया यहां पे खाना खाने के लिए कौन सा कलर यूच किया यहां पे कपड़े कपड़ों के लिए कौन सा कलर यूच किया अंत में बचत बचत के लिए कौन सा कलर यूच किया तो घर के किराय क के लिए क्लार यूच किया था वो हमने यहां पर भर दिया इसके बाद खाने की बात आती है कि खाने का छोड़ो कपड़ें करकर दो यह वाला कलर कप्ड़ों लगा रहे हैं कि यह आप ने कपर हिमें कर desapahren थे रहे हैं आप लोग कोई भी कलर किसी पर भी कर सकते हैं कोई बाउंडेशन नहीं है कि नहीं नहीं यहीं कलर करना है और एक कलर बचत के लिए है यह वैला कलर हमने बचत में डाल दिया इस प्रिकार से बच्चो यह हमारा पाई ग्राफ जो है बनके तयार हो गया आयोप की आप लोग इससे समझ गये होंगे तो बच्चो आगे हम लोग करस नमबर आट पर चलते हैं वो है हमारा कि दिये गए सब्दों से रिक्तिस्थानों की पूर्ति कीजिए यहां पर कुछ सबसे पहला है ऑसत आकड़ के एक समूह की केंद्री प्रत्य को दर्साता है केंद्री प्रत्य यहां पर भड़ा जाए अब और मूर के आकड़ों के बीच में होता है, सबसे अधिक और सबसे कम, यहां पर भरा जाएगा सबसे अधिक और सबसे कम, आगे है केंड़ी प्रव्रत्ति वह संख्यात्मक माप है, जो आकड़ों का सबसे अधिक, क्या करता है, प्रव्रत्ति निधित्तु करता है, आगे है कि और सत को लिक्तिस्थान कहा जाता है और सत को क्या कहा जाता है समांतर माध्य और भी माध्य निकाले जाते हैं यहां पर इस क्लास में अभी समांतर माध्य है ठीक है आगे रिक्तिस्थान हमारा दिया गया है कि समांतर माध्य वह मान है जो दिये हुए पदों के में रिक्तिस्थान से भाग देने पर राप्त होता है, पदों की संख्या से भाग देते हैं, ठीक है, आगे है समांतर माध्य को संख्यप में माध्य कहते हैं, ठीक है, इसके आगे है सिग्मा एक्स, सिग्मा एक्स को कहते हैं कुल पदों का योग, कुल पदों का योग, आगे एन, एन हमारा होता है पदों की संख् और F जो होता है वो हमारी होती है बारंबारता आगे है हमारा सिग्मा एफ एक्स बटे सिग्मा एफ यह हमारा होता है समानतर माध्या आगे हम लोग निकालेंगे समानतर माध्या जो टेबल के माध्यम से संचरी बारंबारता से हम निकालते हैं तो इसको हम लोग कहते हैं समान तो इस प्रकार से हमारा यह प्रस्ट कम्प्लीट होता है आयोपने आप लोग समझ गया होंगे अब चलते हैं अगले प्रस्ट पर तो अगला प्रस्ट नमबर 9 हमारा दिया गया है कि निमने लिखित साड़ी को पूर कीजिए यहां पर टेबल दी गए इसको हमें कम्प्लीट करना है ठीक है तो सबसे पहले 22,5,12,9 यह संख्याएं है इन संख्याओं का योग है 50 और आगे कुल संख्या है दी गई है और फिर समानतर मार्द आपको पता है कि यह बटे यह कुल योग बटे कुल संख्या है तो यहां पर अब दूसरे प्रस्ट में हम क्या करेंगे इनक प्लस 5 प्लस 9 प्लस 12 प्लस 10 प्लस 5 तो इनको हम जोड़ेंगे तो आएगा हमारा साथ आप लोग अलग कॉपी पर जोड़के देखना ठीक है कुल संख्याएं हैं यहां पर हमारी 1,2,3,4,5,6 यहां पर सभी में संख्याएं लिख दो पहले 1,2,3,4,5,6 यहां पर भी 6 संख्याएं हैं 1,2,3,4,5,6,7,8,9, यहां पर हमारी 9 संख्याएं हैं 1,2,3,4,5,6,7,8,9 यहां पर भी देख लेना, यहाँ पे 17, 12, 15, 14, 12, इनको हम लोग जोड़ेंगे तो यह हमारा आएगा 17, हमने जोड़के लिख लिया है, आगे 13, 15, 18, 12, 19, 17, 15, 16, 24, इनको हम लोग जोड़ेंगे तो 99 आएगा, आगे 14, धन 16, धन 11, धन 2, धन 6, धन 115, धन 21, और यह हमारा आएगा 23, नीचे है 1, धन 2, धन 30, धन 2, धन 5, धन 4, धन 3, धन 2, धन 1, धन 12, और इनको जोड़ेंगे तो आएगा 26 ठीक है अब हम इधर जो है समानतर मात निकालेंगे तो यह हमारा आएगा 60 बटे 6 भाग दे देंगे 10 हमारा आजाएगा यहां पर 128 बटे 6 भाग देंगे हम 6 दूनी बार है दो आगया 6 एकम 6 फिर बचा दो दसम्लब यहां पर 0 बढ़ा देंगे तो 2 0 20 हो गया फिर 6 3 8 फिर 6 3 8 फिर 6 3 8 इस तरहे के से हमारा आजाएगा तो यह हमारा 21 दसम्लब 3 3 हमारा समानतर मात नाएगा आगे देखो इदर 70 है बटे में है 5 तो 70 बटे 5 हम करेंगे 5 एकम 5 दो बचा 20 होगया पांच ओको 20 यह 14 है हमारा अंसर आजाएगा आगे देखेंगे यह हमारा 99 बटे में यह 9 यहां पर 11 है हमारा अंसर आजाएगा आगे यह है 223 बटे में है 9 आप लोग भाग दीजिएगा और दूनी अठारा चार बाइस तितालिस हो गया नव चोको 36 और नव चोको 36 चार तीन साथ बचे दसमलब साथ जीजो सट्र हो गया नव सत्य त्रेशट फिर से साथ बचा फिर नव सत्य त्रेशट नव सत्य त्रेशट इस तरीके से आएगा तो 23.7 7 7 हमारा समांत्यमाद आ जाएगा लंत में संख्यानी दी गई ए 230 1800 14 orchestra 25 शबचीश चार चाया और कुल संख्याएं कितनी एक दो तीन चार पांच छह साथ आठ नौ दस ग्यारह बारह तो बारह आ गया तो इस इदर आजाएगा 26 बटे बारह तो यह दो से काट देंगे 13 इदर दो से काट देंगे 6 6 का भाग देंगे 6 दूनी 12 एक बचा सून हो गया तो 6 एकम 6 चार बचा चालेश चारन चातिस फिर चार बचा चालेश पर चांच चाका चातिस तो इस तरीके से अब हम लोग चलते हैं अगले प्रस्ण पार तो बच्चों यहां पर हमारा अगला प्रस्ण दिया गया है कि साड़ी को पूड की दिये वारिक्त स्थानों को भरिये अब एक साड़ी दी गई है और इसके माध्यम से हमें समानतर माध्य निकालना है तो देखो इसको हम होगा चार गुड़े 46 गुड़ा कर देंगे 4चंग 24 की चारा हासिल लगा 2 चार्द चौको 16 और 2 अठा़ रहा है इसके बाद 47 किलो ग्राम भार के दो बच्चे तो यानिकि 2 गुड़े 47 हम लोग कर देंगे तो साथ दूनी 14 की चारा हासिल लगा एक चार दूनी आठ और ए 48 की आठ हासल लगा 4, 6, 4, 24, 24, 28, अब हम लोग सभी को जोड़ देंगे इदर, तो जोड़ देते हैं, 8, 8, 4, 12, 12, 4, 16, 16 और 5, 21, 2 आए हासल, 2, 3, 5, 5, 8, 5, 13, 13, 9, 22, 22 और 8, 30 की सुन हासल लगा 3, 3, 4, 5, 5, 2, 7, और इदर बच्चों की संख्या कितनी है, 3, 4, 7, 7, 2, 9, 9, 6, 15 है, तो बच्चों की संख्या हो गई हमारी 15 है, तो अब यहां पर हम समानतर माद्र के सूत्र में यह सभी मार रख देंगे, सिग्मा एफएक्स बटे सिग्मा एफ, सिग्मा एफएक्स हमारा आया है 701, और सिग्मा एफ हमारा आया है पंद्र है, तो भाग दे देंगे, 15, 3, 45, 5, 4, 60, 70, 10 बचे 101, ठीक है, पंद्र चक्का 90 है, अब बचे 11 है, दसमलब, दसमलब 0 हो गया, तो 110 हो गया, पंद्र सत्त 105 एक सो पांच हुआ है अब बचा 5 फिर से एक जीरो आगे आगया पंदातिया फैटादिस उसके बाद फिर से पांच बचे जीरो आगे बढ़ाया फिर से पंदातिया पैटादिस तो इस तरीके से हमारा समांतर मादर निकल पाएगा 46.7333 यही हमारा आंसर हो गया अब हम आगे प्रस्ट और दिया गया है उसको देख लेते हैं बाहर है बच्चों का 10 kg वो तीन बच्चे हैं और तीन गुणे 10 इस तरीके से लिख दिया 20 kg भार जो है उन बच्चों की संख्या है 12 तो 12 गुणे 20 तो 12 दूनी 24 हुबिस 240 हो गया इसी पिकार से 30 kg भार के हैं 15 बच्चे तो 15 गुणे 30 पंदर तिया 45 450 हो गया सभी को जोड़ देंगे जीरो से जीरो आ गया चार तीन साथ पांच बारह की दू हांसे लगा एक चार दू छे और एक साथ आगया हमारा साथ सो बीस अब हम इदर बच्चों की संख्या जोड़ देंगे तो बारह तीन पंदर और यह पंदर पंदर हो गए 30 तो यहां पे सिग्मा एफ एक्स बटे स समानतर मार्द के सूत्र में हम यह सभी मार रख देंगे 720 बटे 30 जीरो से जीरो कैंसल हो गया तीन दूनी 6 एक बचा बारह हो गया तीन चोकुब बारह चौबेस हमारा आंसर आ गया आयोग की आप लोग इसे समद गया होंगे और इसी के साथ हमारी एक्सरसाइज भी कंप्ल झाल एक बबड़ से खिर झालो побकिल्म इसेस ट्रीश जीरो खिरो जीरो के सरेफनिंठ के सया जीरोग हो गया हो गया हो गया हम भी कि आंसर रखल, आँ हमारे खली आंसर नीरोग उहा हो आई वह हो इसे शेज़ुँद्या आदर हमारी आंसर ऩोदूड़।